So welcome to the channel guys. दोस्तों आज के वीडियो में हम समझेंगे कि क्लच का biting point क्या होता है। कई लोगों को पता नहीं होता है कि biting point होता क्या है क्लच का। प्रैक्टिकली करके देखेंगे। पहले हम थ्योरेटिकल समझते हैं क्लच और इंजन का कनेक्शन क्या होता है। दोस्तों अपने इंजन का जो फ्लाई व्हील होता है जिससे हमारी क्लच प्लेट कनेक्ट होती है, उसमें होता क्या है, जैसे मान लीजिए ये अपना होता है ये फ्लाइंग व्हील जो कंटिन्यूसली घूमता है अपना इंजन स्टार्ट रहता तब, और ये होती है अपनी क्लच प्लेट। दोस्तों होता क्या है, जब हम क्लच को पूरी तरह से प्रेस करते हैं तो ये क्लच प्लेट क्या है इंजन के फ्लाई व्हील से दूर हो जाती है, मतलब हमारा टायर और इंजन के बीच में कोई कनेक्शन नहीं रहता। जैसे जैसे हम क्लच को रिलीज़ करते जाते हैं तो ये क्लच प्लेट धीरे धीरे फ्लाई व्हील की ओर आने लगती है, और जब भी हम क्लच पूरा छोड़ देते हैं फ्लाई व्हील में पूरी तरह से चिपक जाती है, जिससे हमारी गाड़ी रोलिंग करने लगती है फुल स्पीड में इंजन और गियर के अकॉर्डिंग। अब हम समझते हैं कि biting point होता क्या है। जैसे हम क्लच धीरे धीरे रिलीज़ करते हैं तो हमारी क्लच प्लेट धीरे धीरे फ्लाई व्हील की ओर आने लगती है, और जहाँ पे फ्लाई व्हील पे हल्की सी टच हो जाती है तो उसके स्पीड के हिसाब से वो कम रेशो में मूव करने लगती है, जिससे हमारी गाड़ी वाइब्रेट होती है, मतलब हमारे टायर में उसका थोड़ा सा पावर जाता है और हमारी गाड़ी वाइब्रेट करने लगती है और हल्की सी आगे बढ़ने लगती है। तो उस पॉइंट को दोस्तों हम बोलते हैं biting point. अब दोस्तों हम प्रैक्टिकली करके समझते हैं कि क्लच हमको कितना छोड़ना पड़ता है और क्या मूवमेंट होता है क्लच का। तो आइए हम देखते हैं। सो गाइस आप देख सकते हो, आपको मेरे सारे फुट लीवर्स दिख रहे होंगे। अभी मेरी गाड़ी और स्टार्ट है, इंजन चल रहा है। अब मैं क्या करूँगा, अपना क्लच फुल प्रेस कर दिया मैंने अपना क्लच, और अब मैं क्या करूँगा दोस्तों, अपनी गाड़ी फर्स्ट गियर में डालूंगा, जो हैंड ब्रेक है मैं उसको रिलीज़ कर देता हूँ। अभी मेरी गाड़ी का मूवमेंट कुछ भी नहीं है। अब दोस्तों मैं क्लच को धीरे धीरे से रिलीज़ करता हूँ। आप देखिए मेरे पैरों के मूवमेंट को, और आप देखेंगे कि एक पॉइंट ऐसा आएगा कि मेरी गाड़ी वाइब्रेट करने लगेगी। तो ये देख सकते हो मेरी गाड़ी दोस्तों अब वाइब्रेट करने लग गई है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। और अब मैं हल्का सा और रिलीज़ करूँगा क्लच को तो मेरी गाड़ी आगे की ओर मूव करने लग गई। तो दोस्तों ये चीज़ होती है अपने biting point. अगर इस पॉइंट पे मेरी गाड़ी चल रही है, मतलब गाड़ी आगे की ओर मूव करने लग गई है, क्लच का biting point होता है। आपको इस पॉइंट को समझना है आपकी गाड़ी के अंदर। सो friends, आप लोगों ने देखा मैंने अपनी गाड़ी का biting point बताया है, वैसे ही आपको ट्राई करनी है आपकी गाड़ी में आपकी गाड़ी के क्लच का biting point क्या है वो आपको समझना पड़ेगा। अगर आपने वो चीज़ समझ ली तो अननेसेसरी गाड़ी आपकी कभी भी बंद नहीं होगी, ट्रैफिक में बंद नहीं होगी। अगर स्लोप पे अगर गाड़ी रोकना पड़ जाए तो गाड़ी उठाने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी, अगर आपने अपनी गाड़ी का क्लच का biting point समझ लिया तो। सो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करें अगर कोई सजेशन हो तो। और अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and good bye.